हलो नमस्कार दोस्तो आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में स्पीच रिकुनाइजेशन कैसे अन अफ करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए शु क्लिक करके हैं इस तरह से विंडो ऑपन हो जाएगा इसके बात आपको क्या करना यहाप यहां से याँ ऑन कर रहता है यहाँ कि आपने हिसाब से चरeh करता है इसके बाद आपको नेथो किलिक कर देने इसके बाद तरह से विंडू आएगा इसके बाद आपको क्या करना यहाँ फालने यहाँ यह बहुत será ने आप Sat., पर क्लिक कर दिने इसके बाद यहां पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर दिने इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा अब आपको क्या करना है यहां पर आप अपने हिसाब से इसके बाद यहाँ पर आपको next पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर print to speech card select कर सकते हैं इसके बाद आप next पर क्लिक करके इसको आप next करके finish कर सकते हैं यदि आप tutorial देखना चाहते है तो start tutorial कर सकते है यानि तो skip tutorial कर दीजेगा इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं से इसको आप कर सकते हैं इसी तरह यह दिया आपको आफ करना होगा तो यहां से आप आफ कर सकते हैं इस तरह से आफ कर दिजेगा इस तरह से यहां से आफ कर सकते हैं यहां से आफ कर सकते हैं यहां पर आपको दिख जाएगा नहीं तो इसको आप कीबोड से भी कंट्रोल कर सक इसके बाद आपको क्या करना है इसको यहां से आपको क्लोज कर दिने और प्लीज गैश चैनल को शब्सक्राइब करें लाइक करें सेर करें थैंक यू